प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम कक्षा 5 जो हिंदी की पाठ्य पुस्तक है उसके पांचवें पाठ लाल बहादुर शास्त्री के प्रश्नोत्तर देखेंगे। शुरू करते हैं प्यारे बच्चों अपने इस वीडियो को। हमारा सबसे पहला प्रश्न है, बोध प्रश्न उत्तर लिखिए। इसमें कै प्रश्न है, ड्राइवर की शिकायती फाइल पर शास्त्री जी ने क्या लिखा? इस प्रश्न के उत्तर में आपको लिखना है, शास्त्री जी ने लिखा, उसके लिए उसके बेटे के जीवन का महत्व और किसी भी कार्य से अधिक महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, शास्त्री जी ने लाइनमैन की तरक्की क्यों कर दी? इस प्रश्न के उत्तर में आपको लिखना है, शास्त्री जी ने लाइनमैन की तरक्की इसलिए कर दी क्योंकि लाइनमैन ने अपने कर्तव्यों का निर्वहन पूरी ईमानदारी से किया था। अब बात करते हैं गया प्रश्न की, जो तीसरा प्रश्न है, प्रदर्शनकारी विरोध करने की जगह शास्त्री जी का गुणगान क्यों करने लगे? इस प्रश्न के उत्तर में आप लिखेंगे, शास्त्री जी के दयालु स्वभाव को देखकर प्रदर्शनकारी विरोध की जगह गुणगान करने लगे। अब बात करते हैं प्यारे बच्चों अपने नेक्स्ट प्रश्न की। हमारा प्रश्न है, पाठ से शास्त्री जी की किन किन विशेषताओं का पता चलता है? इस पाठ से शास्त्री जी की इन विशेषताओं का पता चलता है। आपको लिखना है, इस पाठ से यह पता चलता है कि शास्त्री जी एक योग्य प्रधानमंत्री और रेल मंत्री के साथ साथ कुशल राजनेता, ईमानदार, कर्तव्यनिष्ठ तथा संतुलित व्यवहार वाले व्यक्ति थे। प्यारे बच्चों, जो लाल बहादुर शास्त्री जी थे वो हमारे देश के प्रधानमंत्री रहे हैं और वो बहुत ही ईमानदार, कर्तव्यनिष्ठ, कुशल राजनेता, रेल मंत्री भी रहे हैं और एक संतुलित व्यवहार वाले व्यक्ति थे। अब बात करते हैं प्यारे बच्चों अपने अगले प्रश्न की। प्रश्न दो है। प्रश्न दो में आपको सोच विचार करके बताना है। क्या प्रश्न है, यदि आप लाइनमैन होते और रेल फाटक बंद करने के दौरान रेल मंत्री रेल फाटक के समीप आ गए होते तो आप क्या करते? इस प्रश्न में आप सोच विचार करके स्वयं लिख सकते हैं। वैसे ऐसा भी हो सकता है आप जो है रेल फाटक के समीप अगर रेल मंत्री वहाँ पर आ जाते हैं तो आप क्या करते हैं? आप फाटक बंद कर रहे हैं या फाटक को नहीं बंद कर रहे हैं, वो तो आपके विवेक के ऊपर निर्भर करेगा प्यारे बच्चों। लेकिन एक चीज़ तय है, अगर मान लीजिए ट्रेन उधर से आ रही है, फिर चाहे कोई भी आ जाए, आपको फाटक बंद ही रखना है।
अब बात करते हैं प्यारे बच्चों अगले प्रश्न की। प्रश्न क, लाल बहादुर शास्त्री के जीवन का कौन सा प्रसंग आपको सबसे अच्छा लगा और क्यों? ये भी आपके ऊपर ही निर्भर करेगा। आपने पाठ पूरा पढ़ा है, इसमें से लाल बहादुर शास्त्री जी की कौन सी बात आपको अच्छी लगी है आप उसको बता सकते हैं, लिख सकते हैं अपने आप। अब बात करते हैं प्यारे बच्चों अपने अगले प्रश्न की। गए, प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री स्वयं महिला प्रदर्शनकारी के बच्चे को पानी पिलाने लगे, इससे उनके स्वभाव की किस विशेषता का पता चलता है? इससे किस विशेषता का पता चलता है? इस घटना से शास्त्री जी के दयालु हृदय और कर्तव्यनिष्ठ होने का पता चलता है। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। घ, यदि आपको अपने गांव मोहल्ले का प्रधान सभासद बना दिया जाए तो आप अपने स्कूल के लिए क्या-क्या करेंगे? आप अपने स्कूल के लिए क्या-क्या करेंगे? अपने स्कूल को सुंदर बनाने के लिए क्या करेंगे? अपने स्कूल की मरम्मत, चार दीवारी, सजावट, इन सब कामों के लिए क्या करेंगे? तो ये भी आपके ऊपर ही निर्भर करेगा प्यारे बच्चों, आप अपने स्कूल के लिए क्या करेंगे। अब देखते हैं भाषा के रंग। इस पाठ में जो व्याकरण वाला पोर्शन रहता है जिसको भाषा के रंग के नाम से इसमें दिया जाता है। अब इसमें पहला प्रश्न है, नीचे प्रत्येक पंक्ति में दो शब्द दिए गए हैं, पढ़कर सोचिए कि दोनों का अर्थ एक जैसा है या एक दूसरे से उल्टा। यदि यह समानार्थक है मतलब एक जैसा है तो स पर घेरा खींचिए, और यदि यह विलोम यानी कि विपरीतार्थक है तो वी पर घेरा खींचिए। उदाहरण देखिए। अब पहले आप उदाहरण देख लीजिए, उसके बाद आपको खुद करना है। अब जैसे यहाँ पर देखिए, सुंदर के आगे लिखा है खूबसूरत, यहाँ पर लिखा है स, स भी लिखा है और वी भी लिखा है। स का मतलब होता है समानार्थक शब्द है यानी पर्यायवाची है, और विपरीत वी का मतलब हो गया विलोम शब्द या फिर विपरीतार्थक शब्द। अब जैसे सुंदर के आगे लिखा है खूबसूरत, अब सुंदर और खूबसूरत एक ही बात होती है, इसलिए ये दोनों समानार्थी शब्द हैं, इसलिए हमने स पर घेरा खींचा है। अब देखते हैं विजय। विजय के आगे लिखा है पराजय। विजय का उल्टा यानी कि विपरीत शब्द या फिर विलोम शब्द होता है पराजय, इसलिए ये विपरीत यानी विलोम शब्द है तो हमने वी पर गोला खींचा है। यातना, यातना मतलब पीड़ा, यातना, पीड़ा, कष्ट, दुख, ये सभी पर्यायवाची शब्द है, समानार्थी शब्द है, इसलिए स पर घेरा खींचा गया है। आरंभ का मतलब आरंभ, इसका विपरीत दिया है अंत। आरंभ मतलब शुरू होना, अंत मतलब खत्म, लास्ट में। तो अंत पे और आरंभ जो है एक दूसरे के विपरीत शब्द है, विपरीतार्थक शब्द है, विलोम शब्द है, इसलिए वी पर गोला खींचा गया है, वी पर घेरा खींचा गया है। अब बात करते हैं प्यारे बच्चों, दो शब्द और दे रखे हैं, मृदुल।
मृदुल और कटु। मृदुल का मतलब होता है कोमल, बहुत ही अच्छा लगने वाला, और कटु मतलब कड़वा। तो मृदुल और कटु एक दूसरे के विपरीतार्थक शब्द हैं, विलोम शब्द हैं, इसलिए वी पर घेरा खींचा गया है। अब विश्वास और आत्मविश्वास। विश्वास मन का विश्वास, हिम्मत और आत्मविश्वास एक ही बात है। आपके साहस में वृद्धि होती है, आपका विश्वास बढ़ता है। तो ये दोनों एक जैसे ही शब्द हैं, ये समानार्थी शब्द हैं, इसलिए स पर घेरा खींचा गया है। अब देखते हैं प्यारे बच्चों इन दो शब्दों को और, ये है पक्ष। पक्ष विपक्ष। पक्ष किसी के फेवर की बात हो रही है, विपक्ष मतलब दूसरी तरफ के लोग होते हैं, जो दूसरी पार्टी होती है। तो पक्ष और विपक्ष एक दूसरे के विलोम शब्द हैं, विपरीतार्थक शब्द हैं, इसलिए वी पर घेरा खींचा गया है। ऐसे ही कठिनाई मुश्किल, कठिनाई मुश्किल ये दोनों समानार्थी शब्द हैं। कठिनाई का मतलब भी वही होता है, मुश्किल का मतलब भी वही होता है, ये दोनों समानार्थी शब्द है, इसलिए स पर घेरा खींचा गया है। अब बात करते हैं प्यारे बच्चों इसमें अगले प्रश्न की। ख प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों का प्रयोग करते हुए वाक्य बनाइए। जैसे हमें दयालु शब्द का प्रयोग करना है, आप इसके लिए वाक्य बना सकते हैं, वह बहुत दयालु है। जैसे यहाँ पर बना है राजा बहुत दयालु थे या रवि बहुत दयालु है, कुछ भी इस तरह से बना सकते हैं आप दयालु पर। इसके बाद नेक्स्ट जो शब्द है इस पर आपको वाक्य बनाना है कोमल। अब कोमल पर बनाना है, कोमल हृदय का व्यक्ति ही दूसरे की पीड़ा समझ सकता है। आप इस तरह से कोई वाक्य बना सकते हैं कोमल पर, या फिर आप ऐसे भी बना सकते हैं उसका हृदय बहुत ही कोमल है, ऐसे भी बना सकते हैं आप। अब देखते हैं अगले शब्द को। अगला शब्द है चतुर। चतुर व्यक्ति जल्दी शिकंजे में नहीं आते या वह बहुत चतुर है, आप इस तरह भी बना सकते हैं। छोटा वाक्य अगर बनाना है, वह बहुत चतुर है, चतुर मतलब चालाक है। नेक्स्ट शब्द है श्रेष्ठ। श्रेष्ठ गुणों वाला व्यक्ति सदैव सफल होता है। ठीक है, तो ये जो है श्रेष्ठ का मतलब होता है सबसे अच्छा, श्रेष्ठ मतलब सबसे अच्छा समझ लीजिए आप। श्रेष्ठ गुणों वाला व्यक्ति सदैव सफल होता है। अब एक और शब्द है कुछ। अब और कुछ लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो कुछ हमने इसमें इस्तेमाल कर लिया है, आप ऐसे बना सकते हैं। कुछ बच्चे अभी आए हैं, तो वहाँ पर कुछ हमने शुरू में ही इस्तेमाल कर लिया है। तो शब्द जो है वाक्य में बस आपके आना चाहिए, कहीं पर भी आए आप इससे शब्द से वाक्य इस तरह से बना सकते हैं। बनारसी, बनारसी साड़ियाँ पूरे भारत में प्रसिद्ध हैं, तो बनारसी इसमें आ गया है ये शब्द। ठीक है, बनारसी, बनारस भारत का एक शहर है, वहाँ जो साड़ियाँ बनती है वो पूरे भारत में सबसे अच्छी मानी जाती है। तो बनारस का मतलब वहाँ शहर में जो कार काम होता है वो बनारसी हो गया। अब देखते हैं पाँच। पाँच संख्या होती है, जैसे हम पांच भाई हैं, आप ऐसे बना सकते हैं। हम पांच भाई मिलकर यह कार्य पूरा कर लेंगे, आप ऐसे भी बना सकते हैं। ठीक है, अब प्रश्न चार, तुम्हारी कलम से लाल बहादुर शास्त्री के जीवन पर पांच वाक्य लिखिए। तो पांच वाक्य लिखने हैं आपको। पहला वाक्य आप लिख रहे हैं, आपने लिखा इनका जन्म मुगल सराय में हुआ था। एक वाक्य तो ये लिख दिया आपने। दूसरा वाक्य आप और क्या लिख सकते हैं, आप यहाँ पर देख लीजिए। मात्र डेढ़ वर्ष की अवस्था में ही इनके पिता का देहांत हो गया था, मतलब इनके पिता की मृत्यु हो गई थी। तीसरा वाक्य आप क्या लिख सकते हैं, तीसरा वाक्य आप लिख लीजिए, लाल बहादुर शास्त्री का बचपन अनेक अभावों और कठिनाइयों को झेलते हुए बीता। मतलब इनका बचपन जो है बहुत ही सरल नहीं था, ये बहुत ही हंसी खुशी से अपना बचपन इन्होंने नहीं बिताया, बहुत ही कठिनाइयों से, बड़े दुखों से इन्होंने अपना बचपन व्यतीत किया था। एक और वाक्य आप बना सकते हैं, यह सर्वसम्मति से भारत के दूसरे प्रधानमंत्री चुने गए। आपको याद रखना है कि भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी चुने गए थे। पहले प्रधानमंत्री तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे और दूसरे प्रधानमंत्री थे लाल बहादुर शास्त्री जी। पांचवा वाक्य आप लिख सकते हैं, शास्त्री जी कोमल हृदय वाले व्यक्ति थे। इस तरह से पांच वाक्य आप इनके ऊपर लिख सकते हैं। अब ये ख प्रश्न है, नीचे चार दिशाओं के नाम हैं, आपके घर स्कूल के आसपास इन दिशाओं में क्या-क्या है आपको बताना है। जैसे आपको पता होना चाहिए, दिशा इस ब्लॉक में लिखी गई है, यहाँ आपके घर के पास और यहाँ आपके स्कूल के पास। करना कैसे है देखिए, जैसे आप पूर्व दिशा में देखते हैं तो आपके घर के पास पूर्व दिशा में क्या चीज़ है ये आपको यहाँ पर लिखना है, और आपके स्कूल के पास पूर्व दिशा में क्या चीज़ है आपको ये लिखना है। ऐसे ही आपके घर के पास पश्चिम दिशा में किनका घर है या क्या है वो आप लिख देंगे। आपके स्कूल के पास पश्चिम दिशा में क्या है वो आप यहाँ पर लिख देंगे। इसी तरह से आपके घर के पास उत्तर दिशा में क्या है उसको आप लिखेंगे। आपके स्कूल के पास उत्तर दिशा में क्या है, किनका घर है, किनका खेत है वो आप लिख सकते हैं। आपके घर के दक्षिण दिशा में क्या है और आपके स्कूल के दक्षिण दिशा में क्या है वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। आप अपने टीचर्स की हेल्प ले सकते हैं। एक चीज़ और हम आपको बता दें, जैसे ये किताब रहती है, किताब पर तो दिशाएं इस तरह से आप देख सकते हैं, ठीक है। जैसे इधर हो जाएगा हमारा पूरब, ये पूरब दिशा होती है, इधर ये पश्चिम दिशा होती है, ऊपर की तरफ उत्तर दिशा होती है और इधर ये दक्षिण दिशा होती है। आप सुबह सुबह जब सूरज निकलता है उससे अंदाज़ लगा लेना कि पूरब दिशा जिधर सूरज निकलता है सुबह सुबह उधर आप पूरब दिशा मान लेना, और जिधर सूरज छिपता है उधर आप पश्चिम दिशा मान लेना, ठीक है। इस तरह से आप इनको मान लेंगे।
पूरब पश्चिम, इसका भी आप ध्यान रख सकते हैं। तो ये काम आप अपने टीचर्स की हेल्प से कर सकते हैं। अब पांचवा प्रश्न है इसमें, अब करने की बारी, पता कीजिए इन महापुरुषों के लोकप्रिय नारे कौन से थे। अब सबसे पहले इन्होंने बहुत से यहाँ महापुरुषों के नाम दे रखे हैं, इनके नारों को आपको बताना है कि इनके प्रसिद्ध नारे कौन-कौन से थे। ठीक है, महात्मा गांधी, इन्होंने करो या मरो का नारा दिया था, आपको याद करना है महात्मा गांधी जी ने कौन सा नारा दिया था, करो या मरो। जवाहरलाल नेहरू का कौन सा नारा था, पूर्ण स्वराज्य। पूर्ण स्वराज्य का नारा किसने दिया था, जवाहरलाल नेहरू। अब इसके बाद हमारे प्रसिद्ध नेता हैं लोकमान्य तिलक, इनका जो है प्रसिद्ध नारा था स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। इनका पूरा नाम है लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक इनका पूरा नाम है। लोकमान्य तिलक यहाँ पर छोटा नाम लिखा है इनका। तो स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये इनका प्रसिद्ध नारा था। इसके बाद लाल बहादुर शास्त्री, जय जवान जय किसान, ये नारा किसने दिया था, लाल बहादुर शास्त्री जी ने, जो भारत के दूसरे प्रधानमंत्री थे। सुभाष चंद्र बोस, इन्होंने कौन सा नारा दिया था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये नारा इन्होंने दिया था। अब प्रश्न छः है इसमें प्यारे बच्चों, मेरे दो प्रश्न, पाठ के आधार पर दो सवाल बनाइए। इस पाठ के आधार पर आपको दो सवाल बनाने हैं। आप ऐसे बता सकते हैं, स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री कौन थे, तो स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री कौन थे, पंड ये लाल बहादुर शास्त्री जी जो थे वो पहले रेल मंत्री थे। इसके बाद आप शास्त्री जी के पिता का क्या नाम था, आप इस पार्ट में ढूंढ सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से प्यारे बच्चों आप इनके जो हैं दो प्रश्न बना लिए हैं आपने, और इस तरह से हमने इस पाठ के सभी प्रश्नोत्तरों को कर दिया है। आप अपनी कॉपी में नोट कर लेना। जो प्रश्न उत्तर आप अपनी बुक में भर सकते हैं उनको तो आप बुक में भर लें, और बाकी जो आप नोट करते हैं अपनी कॉपी में, बाकी उनको अपनी कॉपी में नोट कर लें। इस तरह से प्यारे बच्चों आप इस पाठ के सभी प्रश्नों को कर पाएंगे। धन्यवाद प्यारे बच्चों।